नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 21 मार्च 2022 की हिमाचल प्रदेश की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो पर अंत तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया है, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आज की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। हिमाचल के हर स्वास्थ्य केंद्र में तैनात होंगे डॉक्टर समेत तीन कर्मचारी, विभाग ने सरकार को भेजा प्रस्ताव। तो हिमाचल प्रदेश में कई ऐसे सामुदायिक और सिविल अस्पताल है जहां डॉक्टर और फार्मासिस्टों का अतिरिक्त स्टाफ बैठा है। सरकार ने ऐसे स्वास्थ्य कर्मचारियों की सूची मांगी है। तकनीक हिमखंड गिरने से जो है दो घंटे पहले मोबाइल पर आएगा अलर्ट, अर्ली वार्निंग सिस्टम स्थापित करने जा रहा डीजीआरई। तो दालंग में लगने वाली अत्याधुनिक तकनीक की ऑब्जर्वेटरी सॉफ्टवेयर के माध्यम से आसपास के 10 किलोमीटर के दायरे में मोबाइल टावरों से जुड़ी होगी। इसे हिमखंड गिरने के दो घंटे पहले ही इस दायरे के अंतर्गत मोबाइल टावरों से जुड़े लोगों तक एसएमएस से जो है इसकी जानकारी पहुंच जाएगी। देश भर के किसी भी पॉलीक्लिनिक में जो है उपचार ले सकेंगे ईसीएचएस लाभार्थी। तो E S E C H S polyclinic Hamirpur के प्रभारी कर्नल सतीश कटोच ने बताया कि अब किसी भी पॉलीक्लिनिक में उपचार व रेफरल की सुविधा बिना किसी कागजी कार्रवाई की दी गई है। हिमाचल कैबिनेट नई आबकारी टोल नीति को मंजूरी, सोलह फीसदी सस्ती होगी देसी शराब। तो बैठक में जो है वित्तीय वर्ष 2022 से 23 में राज्य में प्रति इकाई चार प्रतिशत नवीनीकरण शुल्क पर खुदरा आबकारी ठेकों के नवीनीकरण को मंजूरी दी गई। भाजपा विधायक दल की डॉक्टर सिकंदर को राज्यसभा प्रत्याशी बनाने की संस्तुति। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने बताया कि डॉक्टर सिकंदर सोमवार को नामांकन भरने जा रहे हैं। राज्यसभा राज्य अतिथि गृह पीटरहॉफ शिमला में रविवार को भाजपा विधायक दल की बैठक हुई। सीएम जयराम ठाकुर नियमित होंगी सिलाई अध्यापिकाएं, नीति तैयार करने के लिए बनेगी कमेटी। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि पंचायत सचिवों की बीस फीसदी सीटें सिलाई अध्यापिकाओं से भरी जाएंगी। इसकी अधिसूचना शीघ्र जारी जो है की जाएगी। शिमला में उग्र प्रदर्शन मामला, आठ और आरोपी गिरफ्तार, तीन दिन की रिमांड पर भेजे। तो पुलिस अधीक्षक डॉक्टर मोनिका ने बताया कि आठ और गिरफ्तारियां हुई हैं। सभी आरोपियों को रविवार को अदालत में पेश किया गया, जहां से इन्हें तीन दिन के पुलिस रिमांड पर भेजा गया है।
काले रंग का लोहिया और हरे रंग की टोपी पहनकर पद्मश्री लेंगे विद्यानंद। विद्यानंद सराइक ने बताया कि उन्हें गृह मंत्री अमित शाह से बात करने का मौका मिला तो उनसे वह सिरमौर के गिरिपार के हाटी समुदाय को जनजातीय दर्जा देने का मुद्दा उठाएँगे। एचपीयू शिमला शिक्षकों के साक्षात्कार स्थगित, कुल सचिव ने जारी की अधिसूचना। तो विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर सिकंदर कुमार को भाजपा से जो है राज्यसभा सांसद पद के लिए उम्मीदवार बनाए जाने के कारण साक्षात्कार स्थगित करने पड़े। मुख्यमंत्री राहत कोष चार लाख में चार लाख चार साल में जो है चिकित्सा आपात खर्चों के लिए जो है अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ पैंतीस लोगों की मदद की। तो पिछले चार साल के दौरान निजी तौर पर कंपनी निकायों तथा विभिन्न संगठनों से मानवीय प्रयोजन के लिए छितालीस लाख नड़िनवे सॉरी छितालीस करोड़ नड़िनवे लाख तेरह हज़ार आठ सौ बासी रुपये की राशि अंशदान के रूप में प्राप्त हुई है। यह जानकारी राज्य के सरकार के एक प्रवक्ता ने दी है। विधायक दल का फैसला, राज्यसभा चुनाव में कांग्रेस नहीं उतारेगी अपना प्रत्याशी। तो नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री ने बताया कि सीएलपी ने फैसला लिया है कि कांग्रेस अपना प्रत्याशी नहीं उतारेगी। कुल्लू कार्निवाल सीएम जयराम करेंगे शुभ आरंभ, कला का जादू बिखेरेंगे कलाकार, प्रतिस्पर्धाएँ भी होंगी। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं। उपायुक्त आशुतोष गर्ग ने कहा कि कुल्लू कार्निवाल का आयोजन भारत सरकार के वस्त्र मंत्रालय के कुल्लू स्थित हस्तशिल्प कार्यालय, कला, भाषा एवं संस्कृति विभाग और जिला प्रशासन के सहयोग से किया जा रहा है। कार्निवाल दस दिन तक जो है चलेगा। अब सिरमौर में भी घरों और घरों के फर्श और दीवारों से रिसने लगा पानी। बिलासपुर पहुँची डीजीआरआई टीम। तो एसडीएम सदर सुभाष गौतम ने बताया कि इस मामले में कुछ दिनों तक प्रभावित घरों की समीक्षा की जाएगी। अगर समस्या बनी रहती है तो आईआईटी रुड़की के विशेषज्ञों को बुलाया जाएगा। हिमाचल वेदर, ऊना में जो है पैंतीस डिग्री गर्मी से लोग बेहाल, आठ शहरों में तीस से ऊपर चढ़ा पारा। तो हिमाचल प्रदेश में बारिश व ओलावृष्टि के अलर्ट के बीच गर्मी ने लोगों के बेहाल कर दिया है। मौसम विभाग ने शनिवार और रविवार को प्रदेश में बारिश व ओलावृष्टि को लेकर येलो अलर्ट जारी किया था। ना तो शनिवार को बारिश हुई, ना ही रविवार को बारिश हुई। रविवार को दिन भर मौसम साफ रहा। ऊना में अधिकतम तापमान जो है पैंतीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड हुआ। सोलन में गिरा डंगा, मकान मकानों को नुकसान, धोबी घाट मार्ग पर पेश आया हादसा, गाड़ियाँ भी आई चपेट में। तस्वीरें आप देख सकते हैं। नगर निगम सोलन के अंतर्गत वार्ड नंबर सात स्थित धोबी घाट मार्ग पर जो है रविवार को निजी स्कूल भवन के साथ लगता टंगा अचानक से गिर गया। इस घटना से आसपास के घरों को नुकसान पहुँचा है।
एक महीना देरी से शुरू होगा नया सत्र, स्कूलों में तेरह अप्रैल को खत्म होंगे नॉन बोर्ड कक्षाओं के फाइनल एग्ज़ाम। तो प्रदेश के स्कूलों में इस बार नया सत्र एक माह देरी से जो है शुरू होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि स्कूलों में अभी लगभग सभी कक्षाओं के एग्ज़ाम चल रहे हैं। ऐसे में अप्रैल में पूरा कक्ष परीक्षाओं में ही चला जाएगा। इससे सेशन शुरू होने में समय लगेगा। शिक्षा विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक बोर्ड कक्षाओं, जिसमें दसवीं और बारहवीं कक्षाएँ शामिल हैं, इन कक्षाओं की परीक्षाएँ जो है तेईस मार्च से शुरू होने वाली हैं। साथ ही नॉन बोर्ड कक्षाओं की परीक्षाएँ भी अभी स्कूलों में चल रही हैं, जिसमें नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षाएँ शामिल हैं। ये परीक्षाएँ भी तेरह अप्रैल तक ही खत्म होंगी। इसके बाद जमा एक कक्षाओं की प्रैक्टिकल परीक्षाएँ होनी है। इससे साफ है कि अप्रैल माह में जो है परीक्षाएँ खत्म होंगी और उसके बाद करीब एक सप्ताह बच्चों का रिजल्ट तैयार करने में जाएगा। ऐसे में नया सत्र पहली मई से ही शुरू हो पाएगा। तमिलनाडु में सिरमौरी नाटी की धमाल, लोक जनजाति लोक जनजातीय नृत्य महोत्सव तंजावुर में आसरा का प्रदर्शन। तस्वीरें आप देख सकते हैं। तमिलनाडु की जो है तंजावुर में आयोजित किए जा रहे पाँच दिवसीय राष्ट्रीय लोक एवं जनजातीय नृत्य महोत्सव में सिरमौर के हाटी क्षेत्रों के लोग लोक कलाकार सिरमौर के जो है पारंपरिक लोकगीतों व लोक नृत्यों का प्रदर्शन कर रहे हैं। राष्ट्रीय लोक एवं जनजातीय नृत्य महोत्सव का आयोजन संस्कृत संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार के दक्षिण क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र द्वारा किया जा रहा है। अढ़ाई लाख मतदाताओं को बेबी केयर किट अटल आशीर्वाद योजना के तहत स्वास्थ्य विभाग ने खर्चे साढ़े अट्ठाईस करोड़। तो हिमाचल प्रदेश में शिशु मृत्यु दर में कमी लाने के लिए प्रदेश सरकार द्वारा अटल आशीर्वाद योजना के तहत जो है नवजात बच्चों की ममताओं, माताओं को जो है बेबी केयर किट प्रदान की जा रही है। रंगड़ के काटने डूबने से मौत पर भी चार लाख। प्रदेश सरकार ने 2012 की रिलीफ मैनुअल में किए बदलाव। राज्य स्तरीय नलवाड़ी मेले में जो है कुश्ती प्रतियोगिता शुरू, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर के पहलवान दिखाएँगे दमखम। तस्वीरें आप देख सकते हैं। क्वार्टर से सैर करने निकली महिला के साथ रास्ते में हो गया दर्दनाक हादसा। चंबा से न्यूज़ है कि चंबा शहर के हरदासपुर में जो है सुबह की सैर के लिए निकली एक महिला की गिरने से मौत हो गई। मृतका की पहचान अठावन वर्षीय में वर्षीय जीवो देवी पत्नी गुरदयाल निवासी गाँव मोखरी डाकघर राड़ी तहसीलवा जिला तहसीलवा जिला चंबा के रूप में हुई है। ये कैसा शिखर की ओर हिमाचल पांगी के इस पंचायत में आज़ादी के पचहत्तर वर्ष बाद भी सड़क नहीं पहुँची। तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज 21 मार्च 2022 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।